हेलो फ्रेंड, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। फ्रेंड देखिए, ये मैंने कुछ दिन पहले लोटस के सीड्स लगाए थे। अभी आज इनको लगाए हुए थर्टी दिन हो गए हैं। इतने दिनों में ही देखो कितने बड़े बड़े हमारे प्लांट हो गए हैं। यदि आप अभी लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं इनके सीड्स। इनके सीड्स को आप पूजा के सामान वाली दुकान से भी खरीद सकते हैं। यदि आप वहां से नहीं खरीदना चाहते तो ऑनलाइन भी मंगा सकते। तो फिर देखिए कैसे मैंने इनको ग्रो किया है। देखिए फ्रेंड, मैंने इसके लिए ये तीन सीड्स को ले लिया है। मुझे ये दस रुपये के मिले थे तीन सीड्स। तो देखिए, एक साइड से ये जो अंदर की साइड जो होल सा दिखाई दे रहा है और दूसरी साइड हमें थोड़ा ऊंचा उठा हुआ दिखाई दे रहा है। तो हम इसको होल वाले साइड से थोड़ा सा घिस लेंगे। आप इसको ज़मीन पर या फिर सैंड पेपर भी घिस सकते हैं। मैंने ये छोटी सी टुकड़ी ली है पत्थर वाली, इसके ऊपर मैं इसको घिस रही हूँ। जब तक इसका अंदर का सफ़ेद कलर का पार्ट नहीं दिखता तब तक हमें इसको घिसना है। देखिए, हमें सफ़ेद कलर का थोड़ा थोड़ा दिखने लगा है, थोड़ा सा हम और घिसेंगे इसको। यदि आप नहीं घिसना चाहते तो आप इसको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा जर्मिनेट होने में थोड़ा टाइम लगेगा। यदि आप घिस कर इसको लगाओगे तो जल्दी ग्रो हो जाएंगे। देखिए फ्रेंड, इसका सफ़ेद कलर का भाग दिखने लगा है। अब हम इसको और नहीं घिसेंगे, बाकी जो सीड्स हैं उसको हम ऐसे ही घिस लेंगे। यदि हम सीड्स को ज़्यादा घिसाई कर देंगे तो फिर सीड्स हमारे ख़राब भी हो सकते हैं। हमें ऐसे ही तीनों बीजों को घिस लेना है। देखिए गाइस, मैंने तीनों सीड्स को घिस लिया है। अभी हम इसको ग्रो करेंगे। इसको ग्रो करने के लिए हम इस पत्थर को साइड में हटा देंगे और ये एक कांच के गिलास में मैंने पानी भर लिया है। अब इस बीज को हम इसमें डाल देंगे, कुछ दिन बाद देखेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने इसको डाले हुए चार दिन हो गए हैं। चार दिन में ही हमारा बीज कितना अच्छे से ग्रो हो गया है। जब ये ग्रो होने लगा तो मैंने इसका एक बार पानी भी चेंज कर दिया था और इसको बड़े वाले जग में डाल दिया था ताकि इसके बीज अच्छे से ग्रो हो जाएं। आप भी बीच में इसको पानी चेंज कर दें और इसके लिए एक बड़ा बर्तन लें। देखिए फ्रेंड, तीनों सीड्स अच्छे से ग्रो हो गए हैं। अभी हम इनको ट्रांसफ़र करेंगे। इनको ट्रांसफ़र करने से पहले आप देख लें, ये पत्ता अगर आ जाए तो आप इनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पत्ता आना शुरू हो गया है तो अब हम इसको बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। हम इसको मिट्टी में लगाएंगे। इनको ग्रो करने के लिए मैंने ये कपड़े धोने वाला टब लिया है। आप बाल्टी भी ले सकते हैं यदि आपके पास टब नहीं है तो। अब हम इसमें मिट्टी डालेंगे। हमें इसमें होल नहीं बनाना है, हमें बिना होल के ही बीज को ग्रो करना है। फ्रेंड, इसमें मिट्टी हमें नॉर्मल ही डालनी है, ना कोई खाद मिलाना है ना कुछ और मिलाना है। जो हमारे पास खेत की या फिर अपने garden की जो मिट्टी है उसी को इसमें डाल देना है। देखिए, मैंने एक तसला भर के इसमें मिट्टी डाल दी है।
मिट्टी डालने के बाद अब हम इस मिट्टी को हाथ से फैला लेंगे। इसके चारों साइड से हम मिट्टी को बरोबर कर लेंगे। फ्रेंड, मैंने टब में पाँच इंच तक मिट्टी डाली है। इसको पाँच इंच तक हमने भर लिया है। अब इसको बरोबर करने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे। इसको पानी से ऊपर तक भर देना है। तो देखिए गाइज़, मैंने इसको पानी से ऊपर तक भर दिया है। अब एक छलनी लेंगे और इस छलनी से जो इस मिट्टी का जो कचरा है, जो पानी भरने के बाद ऊपर आ गया है, सारे कचरे को छलनी की मदद से निकाल देंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने सारे कचरे को निकाल दिया है। अब हम अपने सीड लेंगे और इनको एक एक करके इसमें अंदर तक मिट्टी में दबा देंगे। हमें आराम से इसको दबाना है। यदि इसकी ये टूट गई पत्तियाँ तो फिर ख़राब हो जाएंगे हमारे बीज। तो तीनों बीजों को हम अलग अलग दबाएंगे, थोड़ा गैप करके। हमें इनको एक साथ नहीं लगाना है। तो फ्रेंड, कल दिखाती हूँ मैं आपको इसकी वीडियो, जब तक इसका पानी भी साफ़ हो जाएगा, फिर इसके सीड्स क्लियर नज़र आएंगे। तो देखिए फ्रेंड, अगले दिन का रिज़ल्ट है ये। हमारे तीनों सीड्स अलग अलग दिखाई दे रहे हैं, अच्छे से जर्मिनेट हो जाएंगे। अब कुछ दिन बाद मैं आपको फिर दिखाती हूँ इसकी वीडियो। फ्रेंड, आप भी लगा सकते हैं, बहुत आसान है इनको ग्रो करना। जब आप करेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, एक महीने बाद का रिज़ल्ट, कितने अच्छे से ग्रो हो गए हैं प्लांट, सारे कितने बड़े बड़े हो गए हैं। इसका बीच में मैंने एक दो बार पानी चेंज किया है, आपको भी पानी चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो प्लांट्स ख़राब भी हो जाएंगे। तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना, साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, Radhe Radhe.